नमस्कार, जी मीडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं दिनेश शर्मा। Direct With Dinesh में इस बार मेरे साथ हैं Punjab बीजेपी के नए अध्यक्ष श्वेत मलिक। मलिक साहब, जी मीडिया में Direct With Dinesh में आपका स्वागत है।
हाँ, नमस्कार जी।
मलिक साहब, बड़ी चुनौती आपके लिए।
ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के लिए कोई भी कार्य चुनौती नहीं हुआ करता, ये निरंतर हम कार्य कर रहे हैं।
जी।
सो मैं आभारी हूं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित शाह जी का, हमारे leader of the house in Rajya Sabha वित्त मंत्री श्री अरुण जेटली जी का, हमारे संगठन महामंत्री राष्ट्रीय स्तर पर श्री रामलाल जी का और Punjab भाजपा के प्रभारी श्री प्रभात झा जी का, कि जिन्होंने मेरे पे विश्वास किया है इस दायित्व के लिए जो मुझे उन्होंने दिया है, जो मुख्य सेवादार का दायित्व है Punjab भाजपा के लिए।
जी। जी।
और मैं पूरा प्रयास करूंगा कि जो भाजपा की सोच है, जो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हमारी सरकार की चार बार वर्ष की स्वर्णिम उपलब्धि है वो Punjab के हर घर में पहुंचे क्योंकि भाजपा एक फुलवाड़ी है, अब महक रही है और इसके लिए कई जीवन हमारे जो कार्यकर्ता थे, हमारे जो नेतृत्व था, उन्होंने खपा दिए।
जी। जी। जी।
तो आज ये समय आया है कि जब सारा देश जो है वो भाजपामय हो गया है।
जी।
आज 20 स्टेट्स में हमारी सरकार बन गई है और ये जीत की प्रक्रिया निरंतर चल रही है सारे देश में।
जी।
आगे कर्नाटका का चुनाव है, आप सब लोग भी कह रहे हो कि ये चुनाव जो है वो भाजपा के पक्ष में जा रहा है।
जी।
तो मैं समझता हूं कि मैं बहुत सौभाग्यशाली हूं कि विश्व की सबसे बड़ी जो पॉलिटिकल पार्टी है कि जिसके 11 करोड़ सदस्य हैं दुनिया में, और आज मैं तो समझता हूं कि एकमात्र राष्ट्रीय पार्टी रह जाने वाली है, क्योंकि आज देश कांग्रेस से मुक्त हो रहा है, देश कम्युनिस्टों से मुक्त हो रहा है।
जी।
तो आने वाला समय निरंतर ये एक रिफ्लेक्शन दे रहा है कि राष्ट्रीय स्तर पे केवल एक पार्टी में भारत की जनता को विश्वास है, वो है भारतीय जनता पार्टी।
जी।
तो इसका कार्य जो है वो Punjab के अंतिम छोर तक पहुंचे, ये विश्वास लेके Punjab का कार्यकर्ता बहुत जुझारू है। Punjab एक बॉर्डर स्टेट है।
जी।
Punjab ने हर हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया है कि जिसमें चाहे वो उन्नीस सौ पैंसठ की जंग हो, चाहे वो 1971 की जंग हो, चाहे आतंकवाद के भीषण दिन हो, ऐसी विकराल स्थिति में, ऐसी विषम परिस्थितियों में भी Punjab के देशभक्त, राष्ट्रभक्त, जुझारू नागरिकों ने हमेशा विजय पताका लहराई है।
जी। जी।
तो मैं समझता हूं कि वो मेरी शक्ति है, हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, हमारे Punjab के राष्ट्रभक्त निवासी, कि जिनके विश्वास से मैं प्रयास करूंगा कार्यकर्ता शक्ति के सहयोग से कि भाजपा का संदेश जन जन तक पहुंचे, घर घर तक पहुंचे और जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने नए भारत के निर्माण की हमें सोच दी है।
जी। जी।
प्रधानमंत्री जी राजनीति में केवल चुनाव के लिए नहीं आए, वो आने वाले दो वर्ष का नहीं सोचते, वो आने वाले पांच वर्ष का नहीं सोचते, वो आने वाले बीस वर्ष का सोचते हैं कि बीस वर्ष में देश कैसा होना चाहिए।
जी। जी।
तो उन्होंने जो हमें लक्ष्य दिया है संकल्प से सिद्धि तक कि 2022 तक,
श्वेत मलिक जी, क्या आपने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो सोच है, क्या वो सोच Punjab में भी चलेगी? भारतीय जनता पार्टी की सोच, प्रधानमंत्री की सोच या शिरोमणि अकाली दल की सोच वहां पर चलेगी?
ऐसा है जी कि भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है, शिरोमणि अकाली दल के साथ हमारा अलायंस है, हम सम्मान करते हैं।
जी।
मुख्यमंत्री सरदार प्रकाश सिंह जी बादल हमारे एनडीए के वरिष्ठतम सहयोगी हैं, उनका हम सम्मान करते हैं।
जी। जी।
पर भारतीय जनता पार्टी अपना विस्तार करेगी, शिरोमणि अकाली दल अपना विस्तार करेगा और एक और एक ग्यारह होके पूरी संगठन की शक्ति के साथ हम मुक्ति कराएंगे Punjab की जनता जो जिसको कांग्रेस की इस सरकार ने अपने पंजे में दबोच लिया है, झूठे वायदे करके, झूठे प्रलोभन देकर, और आज वो जनता त्राही त्राही कर रही है और Punjab जल रहा है। और ये कांग्रेसी जो नीरो है, कांग्रेसी जो नीरो के वंशज है, ये बंसरी बजा रहे हैं Punjab में।
जी।
पर ऐसा अब नहीं चलेगा, क्योंकि एक वर्ष से अधिक का समय हो गया, ना Punjab में एक सरकार है, ना Punjab में मुख्यमंत्री नजर आते। अदृश्य सरकार, अदृश्य मुख्यमंत्री, अदृश्य मंत्री, किसी मंत्री का कोई दौरा नहीं है।
जी।
Punjab के जो विकास हमने किया था दस वर्ष में, शिरोमणि अकाली दल भाजपा ने शानदार विकास किया, पुल बनाए, फ्लाईओवर, ओवर ब्रिजेस बनाई, हर घर के को हमने सड़क के साथ जोड़ा है, हर घर में बिजली आ रही है, Punjab पावर सरप्लस स्टेट बना है।
जी।
तो इस सारे विकास के ऊपर कांग्रेस की ये सरकार ग्रहण करके लग गई है और एक लाख करोड़ रुपए के विकास की राशि जो है वो केंद्र सरकार ने पीछे जारी की है पिछले अपने कार्यकाल में।
जी। जी। जी।
और आज स्थिति ये है कि ये केंद्र सरकार जो राशि भेज रहा है ये उससे मैचिंग ग्रांट नहीं डालते।
श्वेत मलिक जी, आप कह रहे हैं कि जो पिछली सरकार थी, शिरोमणि अकाली दल भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी Punjab में, उसने विकास किया। आपने कहा विकास की बातें आपने गिनाई, सड़कें, पुल, फिर क्यों ऐसा हुआ कि Punjab की जनता ने शिरोमणि अकाली दल भारतीय जनता पार्टी की सरकार को नकार दिया और विपक्ष में भी जगह नहीं मिली आपको?
ये ऐसा है कि एक बहुत बड़ा कॉन्स्पायर किया इन्होंने, बहुत बड़ा षड्यंत्र किया, जिसमें मैं आम आदमी पार्टी को भी साथ लूंगा कि इस आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने, जैसे इन्होंने प्रशांत जो थे उनको लेके आए कि ये सारे षड्यंत्र की रूपरेखा तैयार करने के लिए।
जी। जी।
इन्होंने तो वो Punjab के ऊपर प्रहार किया है कि आने वाली जो नस्लें हैं वो इनको माफ नहीं करेंगी। ये आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने Punjab की युवा को बदनाम कर दिया, Punjab के युवा को नशों के साथ जोड़कर बदनाम कर दिया। Punjab का तो वो युवा था कि जो जहां भी जाता था, विदेशों में गए, वहां उन्होंने विजय पताका लहराई, Punjab का नाम रोशन किया। आज पंजाबी अपनी मेहनत के लिए जाने जाते हैं, पंजाबी अपनी राष्ट्रभक्ति के लिए जाते हैं, जाने जाते हैं।
जी।
पंजाबी तो वो है जो रेगिस्तान में भी फूल खिलाने वाले हैं। इन कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के नेताओं ने अपने राजनीतिक स्वार्थ की पूर्ति के लिए Punjab को बदनाम कर दिया, Punjab के लोगों पे झूठे आरोप लगाए। Punjab के युवा को आज सब शक की दृष्टि से देखना शुरू हो गए हैं।
जी।
Punjab का युवा जहां भी जाता है वो कहते हैं जी आपके नशों में डूबे हुए Punjab को रिप्रेजेंट करते हो। पर हम लोग विकास करते रहे, ये लोग विनाश करते रहे, षड्यंत्र करते रहे।
जी।
और आज स्थिति देखिए कि आज एक वर्ष से अधिक का समय हो गया, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जो पूर्व प्रधानमंत्री थे, इनके उनकी प्रेजेंस में मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह जो थे इनके, उन्होंने ये वचन किया था कि हम Punjab को नशा मुक्त कर देंगे।
जी। जी।
गुटखा साहब उन्होंने हाथ में लिया था, तो क्या आज वो अपनी घोषणा दोबारा दोहराएंगे कि एक वर्ष से अधिक, अधिक समय में उन्होंने क्या किया है? उन्होंने कहा था युवा वर्ग को हम नौकरियां देंगे, उन्होंने कहा था जो बेरोजगार है उनको पच्चीस सौ रुपए हम भत्ता देंगे, उन्होंने कहा था इक्यावन सौ हजार रुपए की हम शगन की योजना करेंगे, उन्होंने कहा था पंद्रह सौ रुपए हम बुढ़ापा पेंशन देंगे, उन्होंने कहा था बिजली पांच रुपए में उद्योगों को देंगे, आज दुगने रेट कर दिए बिजली के।
जी। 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 श्वेत मलिक जी, मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह कहते हैं कि नशा नशा पं, नशा Punjab में कम हुआ है, क्या आपको लगता है कि नशा कम हुआ है Punjab में?
उन्होंने कहा था कि हम जो पूर्व सैनिक है, मेरी महिला शक्ति है, सुनिए, महिला शक्ति, उन्होंने उन्होंने तो किसान, सुनिए जी, सुनिए, किस एक मिनट मुझे let me complete. उन्होंने किसानों को भी धोखा दे दिया, जो इस देश को अनाज देता है, जो इस देश को पालता है Punjab का किसान, नब्बे हजार करोड़ का कर्जा माफ करेंगे, नब्बे कुछ भी उन्होंने किया नहीं है। तो मैं समझता हूं कि ये जो आपने प्रश्न किया इसके उत्तरदायी ये Punjab की कांग्रेस है। तो Punjab की जनता अब इनको माफ नहीं करेगी कि जो षड्यंत्र किया है। और आप देखिए कि आज Punjab की जनता में जो गुस्सा है, जो रोष है, इस कांग्रेस की मिस गवर्नेंस से, इस कांग्रेस के झूठे वायदों से और भ्रष्टाचार देखिए, इनके मंत्री ने इस्तीफा दिया है, जो एक मंत्री है उसने इस्तीफा दिया है अपने पद से, जो ये नीलामी हुई थी रेत की और सारी।
जी।
तो मैं समझता हूं कि अब इनको तैयार रहना चाहिए चाहिए जनता के प्रहार के लिए। भारतीय जनता पार्टी Punjab अब एक चौकीदार का रोल अदा करेगी, भारतीय जनता पार्टी Punjab एक प्रहरी का रोल अदा करेगी। हमें Punjab की जनता ने विपक्ष में बैठने का रोल दिया है। हम Punjab की जनता के हकों के लिए ये जो कुंभकर्ण की नींद में सोई हुई Punjab सरकार है कैप्टन अमरिंदर सिंह की, इसको जगाएंगे भी, इसको सड़कों पे भी लाएंगे। और मेरा खुला चैलेंज है Punjab की सरकार को, आइदर परफॉर्म और क्विट।
कि आप गद्दी छोड़ो या परफॉर्म करो। तो मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में Punjab खड़ा होगा भारतीय जनता पार्टी के साथ, शिरोमणि अकाली दल के साथ। और ये जो सरकार जिसने Punjab में 18 लाख लाभ प्रार्थी थे जिनको बुढ़ापा पेंशन मिल रही थी, विधवा पेंशन मिल रही थी, इन्होंने उस पे भी, उसको भी बंद कर दिया है।
जी
इन्होंने जो जॉब्स का क्या नारा दिया था, इन्होंने तो वो जो कमीशन बना हुआ था नौकरियां देने के लिए Punjab पब्लिक सर्विस कमीशन, उसको भी भंग कर दिया है। सो अब ये गुहार लगा रहे हैं पैसे की, हमारे पास धन नहीं है। तो धन तो जनरेट करना पड़ता है। जब हमारी सरकार थी तो हमने कभी ये नहीं कहा था, हमने रिसोर्सेज जनरेट किए थे, ईमानदारी से पैसा जनरेट करके उसको Punjab की जनता के विकास के रूप में डाला था। अब ये खिसियानी बिल्ली खंबा नोचने वाली कांग्रेस की सरकार बहानेबाजी कर रही है, नहीं करने देंगे। इनको सड़कों पे उतारेंगे, इनको जनता की अदालत में पेश करेंगे और आने वाले 2019 के लोकसभा चुनाव में तेरह की तेरह सीटें जीतकर शिरोमणि अकाली दल भाजपा के प्रत्याशियों को लोकसभा में भेजेंगे और केंद्रीय भाजपा जो हमारा संगठन है उसकी झोली में तेरह लोकसभा की सीटें डालेंगे।
जी, भारतीय जनता पार्टी कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी? तो ये, लेकिन ये तय माना जाए कि 2019 2019 के लिए शिरोमणि अकाली दल बड़ा भाई होगा Punjab में और भारतीय जनता पार्टी छोटा भाई।
ये
बड़ा भाई और छोटा भाई साथ चलेंगे 2019 में?
बिल्कुल, शिरोमणि अकाली दल और भाजपा में नहू मास का रिश्ता है। प्रकाश सिंह जी बादल हमारे नेता हैं, वो सबसे ज्यादा वरिष्ठ राजनेता हैं इस समय Punjab के, जिनके नेतृत्व में Punjab ने खुशहाली के अच्छे दिन देखे हैं।
जी।
तो आने वाले समय में भी हम दोनों पार्टियों का विस्तार करेंगे, वो भी अपना काम कर रहे हैं, हम भी अपना काम करेंगे और अपनी शक्ति को बढ़ाकर लोगों में जाकर, क्योंकि हमारा काम सत्ता हमारे लिए सेवा का माध्यम है, तो उस माध्यम से हम जनता तक जो हमारी केंद्रीय सरकार की उपलब्धियां या हमारी पूर्व की हमारी सरकार की उपलब्धियां हैं वो जनता तक लेकर जाएंगे और जनता की अदालत में से इस कांग्रेस की सरकार जिसने जनता को धोखा दिया है, जिस उसको एक कड़ा दंड मिलने वाला है।
जी लेकिन लेकिन मलिक साहब, ये तय है कि शिरोमणि अकाली दल बड़ा भाई की तरह, बड़े भाई का रोल अदा करता रहेगा Punjab में और भारतीय जनता पार्टी जो है छोटे भाई की तरह उसके साथ चलती रहेगी?
ऐसा जी, परिवार में कोई बड़ा छोटा नहीं होता है, परिवार में सब बराबर होते हैं। शिरोमणि अकाली दल ने भाजपा को बहुत सम्मान दिया है, भाजपा ने शिरोमणि अकाली दल को बहुत सम्मान दिया है। हम सम्मान देंगे भी, सम्मान लेंगे भी, क्योंकि हमारे कार्यकर्ताओं का सम्मान मेरे लिए सबसे ऊपर है। कार्यकर्ता मेरी शक्ति है, कार्यकर्ता मेरी जान है, कार्यकर्ता मेरी सम्मान है।
जी।
तो हम दोनों पार्टियां अपने कार्यकर्ताओं को इकट्ठा रख के इस सरकार, Punjab को कांग्रेस की इस सरकार से मुक्त करेंगे।
जी। जी, आपने ड्रग्स की बात की कि नशा मुक्त Punjab की बात कही थी, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने गुटखा साहब की जो है कसम ली थी और उन्होंने कहा था कि चार हफ्ते के अंदर जो है नशा मुक्त Punjab कर दूंगा। आपको लगता नहीं, आपको नहीं लगता कि Punjab में नशा कम हुआ है, पिछले एक साल से ज्यादा हो गया है कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार को?
इनके एक विधायक है धीमान, उन्होंने खुद कहा है कि नशा खत्म क्या होना था, नशा तो आगे से बढ़ गया है।
जी।
तो कहना यह है कि ये सरकार का लक्ष्य सत्ता प्राप्ति थी अपने निजी स्वार्थों की पूर्ति करने के लिए। आज इनके सीधे इल्जाम इनके जो विधायक हैं या और लोग हैं उन पे लग रहे हैं। आज जो रेत बजरी के रेटों पे जिसपे इन्होंने चुनाव लड़ा था उनके रेट चार गुना बढ़ गए हैं। आज कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने माना कि ये मैंने खुद देखा है कि ये रेत का गड़बड़ का काम हो रहा है।
जी।
आज इनके ही मंत्री अपने मुख्यमंत्री को कहते हैं, चैलेंज देते हैं। सरदार नवजोत सिंह सिद्धू ने खुले तौर पे कहा कि मुझे गृह मंत्रालय दो, मैं एक हफ्ते में सब ठीक कर दूंगा। तो क्या उन्होंने अपने मुख्यमंत्री की अक्षमता के ऊपर प्रश्न उठाया कि मुख्यमंत्री इतने काबिल नहीं है कि उनका विभाग कहा मुझे दो, मैं ठीक करता हूं। उसके बाद रेत बजरी पे फिर कहा उन्होंने चैलेंज दिया मुख्यमंत्री को कि आपसे नहीं होता तो एक हफ्ते के लिए मुझे दो, मैं करके दिखाता हूं। तो मैं तो आपको ये कहूंगा कि जो मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह जी ने पहले ही इन सबको जिस जो एक स्वप्न दे दिया है कि मेरी ये आखिरी टर्म है, बाद में अब वो वापस ले रहे हैं क्योंकि ये सारी जो खिचड़ी बन गई है कांग्रेस, ये मुख्यमंत्री के कुर्सी के पीछे भाग उठी है कि अब जितने वरिष्ठ मंत्री हैं, जितने इनके नेता हैं, वो मुख्यमंत्री बनने की जो पंक्ति है, जो लाइन है, उसमें खड़े हो गए हैं, जनता को भूल गए हैं, Punjab को भूल गए हैं और दौड़ हो गई है कि कौन who will be the next chief minister of Punjab.
जी। जी।
So this is the race for that designation. So मैं ये समझता हूं कि कांग्रेस तो इस टाइम पूरी विघटन की शिकार हो गई है। सो उस विघटन के कारण Punjab की जनता अपने आप को ठगा महसूस कर रही है। जितने मोबाइल सरदार प्रकाश सिंह बादल जी थे वो हर वक्त हर जगह नजर आते थे, आ, अपने प्रवास में, अपनी एक्टिविटी में।
जी। जी।
वो इतनी आयु होने के बावजूद आप रिकॉर्ड निकाल के देखिए तो कितनी बार Punjab के जिलों में गए हैं।
जी।
हमारे मुख्यमंत्री जो अब के हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह जी, ये शायद कई जगह पर अब तक गए ही नहीं है मुख्य शहरों में एक बार भी बनने के बाद। तो मैं ये जरूर महसूस करता हूं कि Punjab में आज तक की सबसे निकम्मी सरकार जो है वो आज काम कर रही है।
जी, तो आपको आ, आपको लगता है कि मुख्यमंत्री, आपने कहा कि मुख्यमंत्री कहीं नजर नहीं आते, क्या कारण आपको लगता है कि मुख्यमंत्री आ, आ, जो है जनता के बीच, लोगों के बीच या कहीं जा नहीं रहे, आप जो कह रहे हैं?
ऐसा है जी कि मैं यही समझ रहा हूं कि मुख्यमंत्री जी तो पहले ही कह चुके हैं कि मेरा आखिरी कार्यकाल है, तो वो कार्यकाल उनको मिल गया है। Now is in retiring mode.
कि वो अपना वो समय रिटायरिंग मूड में बिता रहे हैं और दूसरे लोगों को उन्होंने पहले ही ये इच्छा जगा दी है कि I am going now, who will be the next chief minister of Punjab from Congress.
जी।
तो उसी चक्कर में ये लोग आज टोटल एक दूसरों में उलझे हैं। सरदार प्रताप सिंह बाजवा जो इनके सांसद हैं, उन्होंने खुले तौर पे इस सरकार को निकम्मा सरकार बताया।
जी।
उन्होंने कहा जिन वादों के साथ हम आए थे पूरे नहीं हुए, आज मैं इस सरकार को केवल 50 अंक दूंगा। तो एक इन्होंने मुख्यमंत्री जी ने बैठक बुलाई। आज ये देखिए ना, मैं सांसद भी हूं, हमने बहुत बार गुहार लगाई मुख्यमंत्री जी से, हमारे साथ बैठक कीजिए।
जी।
केंद्र की कई योजनाएं इस करके रुकी हुई हैं कि Punjab सरकार उसमें अपना मैचिंग ग्रांट नहीं डाल रही है, Punjab सरकार कोऑपरेशन नहीं दे रही है।
जी।
So better have a dialogue, we should sit together कि जिससे आम लाभ प्रार्थी को लाभ मिल सके। केंद्र सरकार ने पैसे भेज दिए हैं, अब स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट्स हैं। अब मैं आपको उदाहरण देता हूं अमृतसर के लिए 25 करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने लागू किए, पिछली बार इन्होंने 25 पैसे नहीं दिए, 25 करोड़ इन्होंने देने थे, 50 करोड़ से विकास शुरू होना था, आज 25 पैसे नहीं दिए।
जी। जी। जी।
आज 300 करोड़ रुपया मैंने सांसद के तौर पे अमृतसर फिरोजपुर लिंक के लिए दिलवाया है अपनी सरकार से, जिसमें कि अमृतसर से मुंबई का एक नया रेलवे का रूट मिलेगा, अमृतसर फिरोजपुर लाइन का।
जी।
वो पैसा आज अकाउंट में पड़ा है जो इन्होंने 40 करोड़ रुपया देना था, लैंड एक्वायर करने के लिए नहीं दिया। आज रेलवे ओवरब्रिजेस रुके पड़े हैं, आज सारी डेवलपमेंट जो है वो रुकी पड़ी है कि ये लोग कुछ भी उसमें अपनी मैचिंग ग्रांट नहीं डाल रहे। तो हमने कहा था बैठक कीजिए, पहले मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह जी ने वो बैठक टाल दी, दो बार कैंसिल की, तीसरी बार एक मंत्री की जिम्मेवारी लगा दी। तो हमने तो विरोध करना ही था कि हमने तो मुख्यमंत्री को मिलना है सांसदों ने, तो उस स्तर पे इनके कांग्रेस के सांसदों ने भी उसका बायकॉट कर दिया।
जी।
केवल 3 सांसद पहुंचे 20 सांसदों में से उस बैठक में, और बैठक पूरी तरह खत्म हुई, जिसमें इनके सांसद ना बाजवा जी पहुंचे, ना दूलो जी पहुंचे, ना रवनीत सिंह बिट्टू जी पहुंचे। तो ये पार्टी तो खुद अपने पार्टी के अंदर के विरोध के कारण खत्म हो रही है। तो जनता की अदालत में अब इनको जवाब देना मुश्किल हो जाएगा।
जी। श्वेत मलिक जी, आप कहते हैं कि कांग्रेस मुक्त Punjab करेंगे, लेकिन Punjab में अगर भारतीय जनता पार्टी का आंकड़ा एक तरह से देखा जाए, लोक इंसाफ पार्टी से एक सीट भारतीय जनता पार्टी की Punjab में ज्यादा है। 2007 में आपने 18 सीटें, 18 सीटें, 18 सीटें थी आपके पास, भारतीय जनता पार्टी के पास। 2012 में 23 लड़े, 12 आप जीते। 2017 में 23 सीटें आप लड़े, लेकिन 3 ही भारतीय जनता पार्टी को मिली। तो क्या कारण है कि आपका जो भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से कहा जाए आंकड़ा जो है वो कम होते जा रहा है Punjab में?
ये लोकतंत्र है, इसमें हार जीत तो चलती रहती है, हम उसका सम्मान भी करते हैं।
जी।
ये वो भारतीय जनता पार्टी है जो 2 सीट से आगे बढ़ी है। हम उस टाइम भी नहीं घबराए, हम हमारा मजाक उड़ाते थे।
जी।
प्रधानमंत्री जो पूर्व थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने कहा था संसद में कि आज जो हमारे पे मजाक उड़ा रहे हैं, कल ये मजाक का विषय कांग्रेस बनने वाली है।
जी।
तो हम वो पार्टी है जो 2 सीट से लोगों की सेवा करके लोगों में स्थान बना के आज हम आ, सबसे बड़ी पार्टी बन के उभरे हैं। वर्षों के बाद भारतीय जनता पार्टी को देश में पूर्ण बहुमत मिला है संसद में। सो Punjab में भी इसी इतिहास की पुनरावृत्ति होने वाली है कि ऐसा जब ये अत्याचार, जब लोगों का शोषण चरम सीमा पे पहुंच जाता है तो फिर वो क्रांति होती है। तो उस क्रांति का आरंभ अब हो चुका है, उस क्रांति का समापन Punjab की जनता करेगी और इस कांग्रेस से वैसे ही Punjab को मुक्त करेगी जैसे देश ने कांग्रेस से देश को मुक्त कर दिया है।
क्या एक वर्ग ऐसा भी है भारतीय जनता पार्टी में Punjab में, वो जिनका ये मानना है कि भारतीय जनता पार्टी को अकेले जो है चुनाव मैदान में उतरना चाहिए, क्या आपको ऐसा लगता है क्या?
भारतीय जनता पार्टी में डेमोक्रेसी है, हर एक को बात करने का पूरी आजादी है, पर जो पार्टी का अनुशासन है, हम अपनी राय देते हैं और जो हमारा पार्टी नेतृत्व फिर निर्णय करता है तो वो सर्वमान्य होता है। हम ऐसी अनुशासित पार्टी है, हमारा काडर दुनिया में बेस्ट काडर माना गया, हमारा कार्यकर्ता अनुशासन प्रिय कार्यकर्ता है, राष्ट्रभक्त कार्यकर्ता है।
जी।
तो ये आज जो निर्णय है, जो हमारा अलायंस चल रहा है, ये चट्टान की तरह मजबूत अलायंस है, इसको हम और मजबूत करेंगे। और दोनों पार्टियां, जैसे मैंने पहले कहा है कि आज लोग याद करते हैं शिरोमणि अकाली दल और भाजपा की सरकार को, इनके योगदान को, इनकी कंट्रीब्यूशन को, कि आने वाले समय में आप ये देखेंगे ये सरकार जो कांग्रेस की है ये अपने भार से गिरने वाली है, ये अपने पापों से गिरने वाली है, ये अपने भ्रष्टाचार से गिरने वाली है और Punjab के स्वर्णिम दिन अब नजदीक आने वाले हैं।
हाल ही में जो है एसटीएफ की रिपोर्ट आई और एसटीएफ की रिपोर्ट में ये कहा गया, ड्रग्स की आपने बात की थी तो एसटीएफ की रिपोर्ट आई जिसमें ये कहा गया, इस ये बात भी हो रही है कि रिपोर्ट सार्वजनिक होनी चाहिए, रिपोर्ट पे एक्शन होना चाहिए। आपको लगता है कि रिपोर्ट जो है एसटीएफ की रिपोर्ट सार्वजनिक होनी चाहिए और उस पर एक्शन होना चाहिए?
भारतीय जनता पार्टी हमेशा भारत के कानून का सम्मान करती है, भारत की न्याय न्याय प्रक्रिया का सम्मान करती है, पर उस प्रक्रिया में कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, कोई फेवरिज्म नहीं होना चाहिए।
जी।
तो मेरा ये कहना है कि कोई रिपोर्ट अभी तक प्रामाणिकता के साथ सामने नहीं आई है।
जी।
ये सरकार तो इनकी है इस समय, तो हमारे से प्रश्न पूछने के बजाय आपको इनसे प्रश्न पूछना चाहिए।
जी। जी जी। लेकिन लेकिन आपको लेकिन आपको लगता है इस तरह की अगर रिपोर्ट है, इस तरह की रिपोर्ट जो है हाईकोर्ट में इसको सबमिट किया गया है एसटीएफ द्वारा, इसको सार्वजनिक किया जाना चाहिए?
सरकार तो इनकी है Punjab में, हमारी तो नहीं है। देखिए, न्याय प्रक्रिया है, मैं उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं करूंगा, ना उस पर कोई टिप्पणी करूंगा। The matter is sub judice, it is before the court, so we will just wait the verdict of the court.
ji.
किसी पर आरोप लगाने से क्या होता है? आज ये केजरीवाल है, ये भी ऐसी बातें करते थे, आज माफिया मांगते फिर रहे हैं, कभी किसी से माफी मांगते हैं, कभी किसी से माफी मांगते हैं।
जी। जी।
तो अब हम इस पे क्या टिप्पणी करेंगे कि ये राजनीति से प्रेरित होकर ये कुछ पार्टियां <coughs> ऐसे आरोप लगाती हैं जिसके बाद में इनको क्षमा याचक बनना पड़ता है, क्षमा मांगनी पड़ती है।
जी।
तो यही सामने आपके आया कि ये पार्टियां क्योंकि ये मुकाबला नहीं कर पाती एनडीए का तो षड्यंत्र करती है। तो आप देखिए कि रोज नई खबर छपती है, आज केजरीवाल जी ने इनसे माफी मांगी है, केजरीवाल जी ने वो भी तो इसी प्रकार के आरोप लगाते रहे।
मलिक साहब, आपको क्या लगता है 2019 में मुकाबला सीधा कांग्रेस से होगा या आम आदमी पार्टी भी मैदान में है? आपको लगता है कि आम आदमी भी, पार्टी भी मैदान में है?
आम आदमी पार्टी तो एक मजाक का विषय बन गई है।
जी।
ये वो आम आदमी पार्टी है जो कई नारे लगा के लोगों को षड्यंत्र, ऐसा ही कार्य जो कांग्रेस ने Punjab में किया है, Punjab को बदनाम किया है, Punjab के युवा को, वैसा ही कार्य उन्होंने आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में किया था।
जी।
कई झूठे वायदे किए, कई तरह के प्रलोभन दिए। आज उनका हाल देखिए, पार्टी वो शून्य की तरफ बढ़ रही है। उनके जो Punjab के सांसद थे उनमें आधे सांसद छोड़ चुके हैं, बाकी सांसद विचलित हुए पड़े हैं। वो भी इस समय उनकी जो स्टेटमेंट्स आती हैं वो आपके सामने है।
जी।
इस पार्टी के आधे से अधिक, अधिक मंत्रिमंडल जो है वो इस्तीफा दे के जेल यात्रा कर चुका है। इनके विधायकों के ऊपर बहुत गंभीर जो है आरोप लगे हैं। ये जो हार्ड लाइनर्स हैं, आतंकवादी लोग हैं, उनके साथ इनकी खबरें छपती हैं। तो आज मैं ये समझता हूं कि आम आदमी पार्टी को किसी गिनती में मैं नहीं लेता। ये पार्टी अपने विनाश की ओर बढ़ रही है और आने वाले समय में ये पार्टी कहीं नजर नहीं आएगी। और ये देश, मैंने आपको पहले कहा, आज देश राष्ट्रभक्त हो गया है। आज देश जो है वो एक उन्नति की तरफ चढ़ गया। आज देश प्रधानमंत्री युग पुरुष तपस्वी कर्मयोगी श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चल रहा है।
जी।
नरेंद्र मोदी जी वो नेता है जो अब विश्व के नेता है।
जी।
बड़े बड़े विश्व के नेता आज उनके लिए आंखें बिछाए खड़े रहते हैं। आज दुनिया ये देख रही है, दुनिया ये महसूस कर रही है कि दुनिया का जो विकास, जो विश्व का विकास है, विश्व का विकास वो प्रधानमंत्री जो हमारे हैं नरेंद्र मोदी जी के हाथों में वो देख रहे हैं।
जी। जी, तो आपको लगता है 2019 में अगर लोकसभा चुनाव की बात की जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने कोई चुनौती नहीं है, आपको लगता है?
मैं बिल्कुल इस बात को समझता हूं, देश की जनता ये जान चुकी है, जितने मर्जी षड्यंत्र कर ले, ये षड्यंत्रकारी ताकतें जो एक दूसरे को आंखों आंख नहीं देखती थी, चाहे वो राष्ट्रीय जनता दल हो, जनता दल हो, आरजेडी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, ये देखिए वो कहते हैं ना कि देश का राजा अगर ईमानदार हो तो वो तब पता लगता है जब ये विपक्षी लोग आपस में इकट्ठे हो जाए।
जी।
इन्होंने विपक्षी जो पार्टियां हैं, इन्होंने अपने सारे एजेंडे खत्म कर दिए हैं, इन्होंने अपनी विचारधारा को, को जो है वो खत्म कर दिया है। केवल एक लक्ष्य लेके कि नरेंद्र मोदी जी के सामने हम इकट्ठे खड़े हो, किसी तरह उनको विचलित कर पाए। पर देश देख रहा है कि एक राष्ट्रभक्त नेता, एक देशभक्त नेता जिसको देश के सवा सौ करोड़ निवासियों ने एक सम्मान दिया है, वो देश के सबसे लोकप्रिय आज भी चार वर्ष की सरकार के बाद भी नेता है। वो पहले नेता है जो निम्न स्तर से ऊपर के ऊपर तक आए हैं। वो आम आदमी के नेता है, वो गरीबों के नेता है। उनकी जितने उन्होंने कड़े प्रावधान किए हैं, चाहे वो आधार कार्ड हो, चाहे वो जीएसटी हो, चाहे वो नोटबंदी हो, चाहे वो एसआईटी, जितना भी उन्होंने काम किया है, वो भ्रष्टाचार को जो उन्होंने वादा किया था, ना भ्रष्टाचार करूंगा ना करने दूंगा, उसको मुंह तोड़ जवाब कर देने के लिए किया है, सिस्टम को ठीक करने के लिए किया है।
जी। जी।
आज डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हो रहा है। आज उन्होंने करोड़ों खाते खुलवा दिए आम आदमी के, ताकि उनका बेनिफिट जो दलाल खा जाते थे वो बेनिफिट जो है सीधा अकाउंट में पहुंचे। मैं आपकी स्मृति में लाऊंगा, मैं आपको याद कराऊंगा कि ये वही कांग्रेस है जिसके पूर्व प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी ने ये माना था कि अगर एक रुपया हम नीचे भेजते हैं तो पचासी पैसे दलाल खा जाते हैं। वो निसहाय थे, वो इसका कोई निवारण नहीं कर पाए। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है जिन्होंने ये जो खाते खुलवाए हैं जीरो बैलेंस के ऊपर अकाउंट्स में।
जी जी।
अब सारा बेनिफिट जो जनता का, इवन ये मनरेगा का पैसा, जो मजदूर का पैसा है, वो भी अकाउंट में जाना शुरू हो गया है। उन्होंने दलाली जो पचासी प्रतिशत कांग्रेस ने खुद मानी थी उसको खत्म किया है। सो ऐसे युग पुरुष, ऐसे प्रधानमंत्री को सब लोग पसंद करते हैं। ये जितना भी षड्यंत्र करना चाहें ये कर ले, इनको मुंह तोड़ पराजय मिलने वाली है। नरेंद्र मोदी जी आने वाले लंबे समय पर राष्ट्रहित में काम करेंगे और ये देश जो एक बार सोने की चिड़िया था, ये फिर से ये फिर से परम वैभव पे पहुंचेगा, विश्व शक्ति बनेगा।
तो आप आप ये मानते हैं श्वेत मलिक जी की राहुल गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी कोई चुनौती नहीं है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने?
राहुल गांधी को तो कांग्रेस में भी कोई चुनौती नहीं मानता, क्योंकि कांग्रेस में ही उनका सम्मान नहीं है। राहुल गांधी आपके सामने है, कहां मोदी जी और कहां राहुल गांधी।
जी।
राहुल गांधी ने इतना प्रयास कर लिया, वो मैं समझता हूं कांग्रेस मुक्त भारत के वो साधक भी है, वो साधन भी है। वो सबसे बड़ा काम आज जो कर रहे हैं राहुल गांधी जी, वो इस देश को कांग्रेस से मुक्त करने के साधन और साधक बने हैं।
जी। जी श्वेत मलिक साहब, आखिरी सवाल, आपकी पहली प्राथमिकता भारतीय जनता पार्टी Punjab के लिए क्या रहेगी?
मेरी प्राथमिकता ये है जी कि कार्यकर्ता का सम्मान हो, कार्यकर्ता निर्भीक कार्य कर सके और उसको संरक्षण भी हो। नेतृत्व और कार्यकर्ता में किसी तरह का कोई पुल ना हो, नेतृत्व कार्यकर्ता तक पहुंचे और कार्यकर्ता जनता तक पहुंचे।
जी।
और जो हमारी लोकप्रिय सोशल वेलफेयर स्कीम्स हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो चल रही हैं, वित्त मंत्री अरुण जेटली जी के नेतृत्व में जो चल रही हैं, उन स्कीम को आखिरी आदमी तक पहुंचाना है। हमारी तो पार्टी पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के जो सिद्धांत दिया अंत्योदय का कि तब जाके लक्ष्य की प्राप्ति होगी जब इस विकास की पंक्ति में खड़ा आखिरी आदमी जो है वो लाभ प्राप्त करेगा। सो हम तो उसी ध्येय, उसी लक्ष्य के साथ काम करेंगे। Punjab में भारतीय जनता पार्टी संगठन मजबूत हो और मैं सभी वर्गों में जो भी अच्छा कार्य कर रहे हैं, जो राष्ट्रभक्त है, जो देश की सेवा करना चाहते हैं, मैं उनको ये निवेदन करूंगा भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कि वो आओ Punjab में भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ो, आप माध्यम बनो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो हमें एक आह्वान है, जो उनका मार्गदर्शन है कि हमने नए भारत का निर्माण करना है, उसमें Punjab का सबसे बड़ा योगदान होना चाहिए।
जी। जी।
और उसके लिए मैं सब ऐसे लोग जिन्होंने चाहे किसी भी माध्यम से, किसी भी पार्टी से देश की सेवा की जो अपने मन में भावना रखते हैं, राष्ट्र की सेवा की भावना रखते हैं, उनके लिए भारतीय जनता पार्टी के दरवाजे 24 घंटे खुले हैं।
जी जी जी
हम इस संगठन को जैसे ये विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बनी है, वैसा ही स्वरूप जो मेरा लक्ष्य होगा अपने कार्यकर्ताओं को साथ लेके कि Punjab में भी नजर आना चाहिए।
जी जी श्वेत मलिक साहब, आप भी अमृतसर से हैं, नवजोत सिंह सिद्धू भी अमृतसर से हैं, क्या भरपाई हो रही, भरपाई की है भारतीय जनता पार्टी ने आपको अध्यक्ष बना के सिद्धू जी की?
नहीं, नवजोत सिंह सिद्धू जी हमारे लिए कोई प्रश्न नहीं है। वो हमारे एक सांसद थे, उनको बहुत लाभ मिला भारतीय जनता पार्टी से। आज उनकी राजनीतिक अगर पहचान है तो वो भारतीय जनता पार्टी के कारण है। आज भारतीय जनता पार्टी और शिरोमणि अकाली दल के कार्यकर्ता थे जिन्होंने कड़ी मेहनत करके उनको बार बार सांसद जो है वो बनाया है।
जी जी
उसके बाद आज वो कांग्रेस पार्टी में है, आज वो दू, दूसरी विचारधारा में है। मेरा उनसे कोई निजी आपस में आ, कोई ऐसा नहीं है कि किसी भी विचारधारा के साथ कोई चला जा सकता है, पर अगर वो बिलो द बेल्ट हिट करेंगे, अगर वो कोई ऐसा आ, हमारे कार्यकर्ता के खिलाफ कोई ऐसा करेंगे तो हम डेमोक्रेटिक वे में उनको उसी प्रकार का जवाब देंगे।
जी, आप कहते हैं कि सिद्धू को भारतीय जनता पार्टी से लाभ मिला, आपको सिद्धू से कोई लाभ नहीं मिला भारतीय जनता पार्टी को?
नहीं, मेरे मैं मुझे कार्यकर्ता, मैं आज 25 वर्ष से राजनीति में, नवजोत सिंह सिद्धू शायद 2004 में अमृतसर में आए थे। मैं उन्नीस सौ बानवे में युवा मोर्चा का कार्य कर रहा हूं। मेरे पिताजी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सात वर्ष तक प्रचारक हुए। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश का बंटवारा हुआ तो मेरा पिताजी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक थे। उसके बाद मेरे जीवन में मुझे बचपन से जो हमारा भारतीय जनता पार्टी, उससे पहले जनसंघ और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखा से मैंने शिक्षा प्राप्त की है, संस्कार प्राप्त किए हैं, तो मेरा राजनीतिक जीवन 25 वर्ष है, तो नवजोत सिंह सिद्धू जी का तो जीवन 12 वर्ष है। अब आपको इसका उत्तर आपकी जुबान में, जब नवजोत सिंह सिद्धू जी आपकी जानकारी के लिए, मैंने तीन लगातार चुनाव जीते, उन्नीस सौ सत्तानवे में जीता, 2002 में मैं नेता विपक्ष था नगर निगम अमृतसर में, जब 2004 में नवजोत सिंह सिद्धू ने पहला कदम जो है अमृतसर में रखा था।
जी जी श्वेत मलिक साहब, जी मीडिया से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, जो एक बड़ी चुनौती आपके सामने है उसको आप पूरा कर पाए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हार्दिक धन्यवाद।
तो ये थे बीजेपी के Punjab के नए अध्यक्ष श्वेत मलिक। आपको हमारी बातचीत इनसे कैसी लगी आप हमको ट्वीट कर सकते हैं S D I N E S H double A पर। आप देखते रहिए जी मीडिया। नमस्कार।